Hello guys, this is Shahideen Afridi and guys today we discuss about the new topic is motion and their types. आज का हमारा टॉपिक है motion and their types. हम क्या पढ़ रहे हैं? Class 9th physics chapter number second kinematics में topic 2.1 motion and their types. So so, पहले हमने motion को डिफाइन किया था कि motion अगर ऐसा बॉडी वो motion में होगा जो कि अपने सराउंडिंग के लिहाज से वो अपना पोजीशन चेंज करे तो वो motion में होगा। फिर उसके टाइप्स आते हैं। तो पहला टाइप है translatory motion, यानी motion का पहला टाइप जो है वो है translatory motion. Translatory motion यानी motion का सबसे पहला टाइप है translatory motion. The motion of a body in a straight line without any rotation is called translatory motion. दोस्तों एक बॉडी का ऐसा motion, ऐसा हरकत जिस्म को यानी वो स्ट्रेट लाइन हरकत हो, स्ट्रेट लाइन motion हो और रोटेशन के बगैर हो, यानी वो रोटेट नहीं करते हो लेकिन वो मूविंग करते हो एक स्ट्रेट लाइन में, तो वो हमारे साथ होगा translatory motion. अब translatory motion में भी ये स्ट्रेट लाइन भी हो सकता है, कर्व लाइन भी हो सकता है और कर्व लाइन के साथ साथ और लाइन भी हो सकती है, लेकिन वो motion स्ट्रेट होगा और साथ साथ उसमें कोई रोटेशन नहीं होगा, तो वो होगा translatory motion. अब फिर से ट्रांसलेशन translatory motion को तीन टाइप्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले उसमें आता है linear motion. दोस्तों सबसे पहला टाइप है linear motion. The motion of a body in a straight line is called linear motion. यानी किसी भी बॉडी का वो motion जो कि स्ट्रेट लाइन पे हो, सीधी लाइन पे हो, तो उस motion को हम कहते हैं linear motion. जैसा कि example, car moving on straight line, straight line, या एक एरोप्लेन है वो मूविंग करती है तो वो भी हमारे साथ क्या है, वो भी linear motion है, ठीक है। अगर स्ट्रेट लाइन में है तो भी motion में है।
दोस्तों अब यहाँ हमारे साथ एग्जाम्पल ये है कि car moving on a straight line, अगर कार है वो स्ट्रेट लाइन पर motion कर रहा है तो वो motion होगा linear motion। अगर एरोप्लेन है वो भी स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, स्ट्रेट लाइन motion है उसका, तो वो भी होगा linear motion। अब linear motion का हम स्ट्रेट लाइन लेते हैं। अब उसके बाद है random motion। दोस्तों उसके बाद है random motion, यानी the irregular motion of a body is called random motion। ऐसा बॉडी जिसका इर्रेगुलर हो, यानी ख़ास शेप नहीं हो, ख़ास लाइन नहीं हो, तो उसको हम कहते हैं random motion। यानी irregular motion of any body will be called as random motion। जैसा कि हमारे साथ डस्ट पार्टिकल में जो है ये भी क्या करता है, डस्ट पार्टिकल ये भी हमारे साथ random motion करता है। सेम टू सेम एग्जांपल हम ले लें, गैस पार्टिकल जो है वो भी इर्रेगुलर motion करते हैं। सो दोस्तों हमारे साथ जो random motion है वो इर्रेगुलर motion होगा किसी भी बॉडी का। जैसा कि आपको डस्ट पार्टिकल है तो डस्ट पार्टिकल का जो motion होता है वो रैंडम होता है, वो इर्रेगुलर होता है। Same to same gas particle जो है उनका भी random motion होता है। अब दोस्तों उसके बाद जो है वो circular motion है, यानी वो भी इसका टाइप है translatory motion का तीसरा टाइप है circular motion। दोस्तों circular motion, the motion of a body in a circular path is called circular motion। Circular motion ऐसा बॉडी का ऐसा motion जो कि सर्कुलर पाथ पर हो, circular motion हो, तो उसको हम कहते हैं circular motion। यानी एक सर्कुलर पाथ है वो क्या है, उसमें जो ऑब्जेक्ट मूविंग करता है उसका motion होगा circular motion। जैसा कि प्लेनेट, motion ऑफ प्लेनेट है। दोस्तों motion ऑफ प्लेनेट यानी सन के इर्द गिर्द जो प्लेनेट रिवॉल्व करता है उसका motion भी circular motion होगा। Same to same motion of moon, अगर चांद यानी मून जो है वो अर्थ के इर्द गिर्द क्या करता है, circular motion करता है, तो वो भी circular motion होता है। सो इस तरह हम कहते हैं कि किसी भी बॉडी का motion अगर सर्कुलर पाथ में हो तो वो होगा circular motion। अब ये कंप्लीट हो गया, यानी translatory motion और फिर उसकी three types linear, random and circular motion। उसके बाद दूसरा आता है रोटेटरी।
दोस्तों rotatory motion, the motion of a body about the axis is called rotatory motion. यानी बॉडी का वो motion जो कि एक फिक्स एक्सिस के लिहाज से वो रोटेट करता है, उससे फिक्स एक्सिस से रोटेट करता है, तो वो motion होगा rotatory motion, उसको हम कहते हैं रोटेशन। सो हमारे साथ यानी the motion of a body about the axis is called rotation, यानी किसी बॉडी का वो motion जो कि एक फिक्स एक्सिस से हो उसको हम कहते हैं rotatory motion. जैसा कि हमारे साथ एग्जांपल है motion ऑफ फैन। दोस्तों हमारे साथ rotatory motion का जो एग्जांपल है वो है motion ऑफ फैन, यानी जो फैन यानी पंखा जो हरकत करता है वो एक फिक्स एक्सिस से वो रोटेट करे तो इसका motion होगा rotatory motion. इस तरह motion ऑफ व्हील, यानी जो हमारे साथ, अ, पहिया होता है टायर का, यू नो टायर होता है, वो क्या करता है, वो भी एक्सिस के जरिए, जिसको हम नॉर्मली बोलते हैं एक्सल, तो ये भी एक्सिस के जरिए एक्सिस के लिहाज से वो क्या करते हैं, रोटेशन करता है, तो वो भी rotatory motion होगा। उसके बाद आता है vibratory motion. दोस्तों हमारे साथ vibratory motion, to and fro motion of a body is called vibratory motion. To fro motion का मतलब ये है कि यानी आगे और पीछे जाना, इसको हम क्या कहते हैं, vibratory motion. ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि टू एंड फ्रो motion, जैसा कि ये मार्कर है, उसको हम क्या करते हैं, टू एंड फ्रो, यानी बैक एंडवर्ड एंड बैकवर्ड, यानी वो सामने जाती है और पीछे आ जाती है। इस motion को हम क्या कहते हैं, vibratory motion, या हम नॉर्मली कहते हैं वाइब्रेशन।